एक और खबर आपको बताते हैं दरसल 25 से अपरिल को सुबह 6 बच कर 10 मिनिट पर बाबा के दार नाथ के कपाट खुल जाएंगे भगवान के दार नाथ की पंच मुखी भोग मूर्ती चल विग्रह उत्सब डोली 22 को फाटा 23 को गौरी कुंड में रात्री प्रवास करते हुए डोली 24 एपरिल को अपने धाम पहुँचेगी वहीं सुबह 9 बचे भगवान के दार नाथ की पंच मुखी भोग मूर्ती चल विग्रह उत्सब डोली में विराजमान होकर पंच के दार गद्यस थल ओंकार इश्वर मंदर उखी मट से अपने धाम के लिए प्रस्थान किया सेना की बैंड धुनों और भक्तों के जैकारों के बीच डोली पहले पढ़ाव पर रातरी प्रवास के लिए विश्वरात मंदर गुप्त काशी पहुँचेगी तो बाबा के भक्तों के लिए ये अच्छी खबर है 25 एप्रिल को कवपार्ट खुल जाएंगे ये सुन्दर खुबसरोत तस्वीर हम आप तक पहुँचा रहे हैं 22 को फाटा 23 को गौरी कुन 24 को केदार ना पहुचेंगे देखे किस तरीके से पूचा अर्चना भी हो रही है और दूसी तरफ ये बेहदी सुन्दर तस्वीर निकल कर सामने आ रही है बाबा के दर्बार से बाबा के एदार की डोली ओंकारेश्वर से प्रस्थान कर चुकी है तो 25 एपरील को कपाठ भी खुल जाएंगे जिसका इंतजार भक्त साल भर करते हैं